मैं मानस पांडे आप सभी का स्वागत करता हूं UP academy for civil services में। भारतीय भूगोल की ये क्लास काफ़ी ज़रूरी है पिछली क्लास से। प्लस आप ये भी एक बात मान के चलें कि इस एक टॉपिक से एक प्रश्न ज़रूरी है, तभी मैं इसको पढ़ा रहा हूँ। और कोई भी चीज़ मैं सिर्फ इसलिए पढ़ा रहा हूँ क्योंकि वो एग्ज़ाम में आएगा, ठीक है ना। अगर एग्ज़ाम में नहीं आएगा तो मैं उसको नहीं पढ़ाऊँगा, क्योंकि हमें कोई पीएचडी नहीं करनी। हमारा मोटिव क्या है? हमारा मोटिव है एग्ज़ाम को पास करना और एग्ज़ाम में हमारे सारे प्रश्न सही हो जाए, बस इतना सा अपना मोटिव है, यही मैं आपको कराना चाह रहा हूँ। अब आपके सामने जरा सा ये देखिए, ये पार्ट आपके सामने हो चुका है, इस पार्ट को जरा सा देखिए, फिर मैं आपको एक चीज़ बताता हूँ जो कि आपका एक प्रश्न सही करा देगी। एक प्रश्न यहाँ से आएगा और वो आपका सही ज़रूर होगा। ये सामने जो आपको दिख रहा है ये क्या है? एक ग्लोब है, मतलब धरती है, और धरती चूंकि गोल मानी गई है तो इसको क्या बना दिया गया? ये ग्लोब है। कहे कुछ लोग कहेंगे चपटी है, बट सामने जो ग्लोब बनता है वो गोला बनता है, ठीक है ना। इस ग्लोब पे देखिए जो भी ये क्षैतिज लाइनें हैं, जो हॉरिजेंटल या क्षैतिज लाइनें हैं, इन्हें बोलते हैं कौन सी रेखा? अक्षांश रेखा। जल्दी जल्दी देखिए, समय ज़्यादा नहीं बर्बाद करूंगा। ये जो हॉरिजेंटल लाइन है इन्हें क्या बोलते हैं? अक्षांश रेखा। हर अक्षांश रेखा याद रखिएगा ये क्या है? हॉरिजेंटल है, जीरो डिग्री, ठीक। धीरे धीरे ऐसे ऐसे ऊपर ऊपर बढ़ते बढ़ते ये कितना डिग्री हो जाती है? ये नब्बे डिग्री अक्षांश रेखा है यहाँ पे जो होगी ये। इस पे सारी रेखाएं एक दूसरे के समानांतर हैं, सारी रेखाएं एक दूसरे के समानांतर हैं। ये कितना है? जीरो डिग्री। ये कितना है? नब्बे डिग्री। अगर आपसे कोई पूछे कि भैया कुल कितनी ग्लोब पे अक्षांश रेखाएं हैं, तो याद रखिए ये तो जीरो है, जीरो से नब्बे इधर और जीरो से नब्बे इधर। ये है नॉर्थ पोल और ये होता है नीचे वाला साउथ पोल, ठीक है ना। तो जीरो से नब्बे डिग्री ऊपर जाएंगे तो इस लाइन को छोड़ दीजिए, तो नवासी लाइनें ऊपर हॉरिजेंटल ऐसे क्षैतिजी समानांतर दिखेंगी और नवासी लाइनें, 89 लाइनें नीचे दिखेंगी और एक लाइन ये बीच वाली। कुल कितनी रेखाएं हो गई? तो याद रखिएगा ये चीज़ आपको बहुत ज़रूरी याद रखना है। नौ के नौ, नौ दिन अट्ठारह, एक उन्नीस। कितनी लाइनें हैं, होनी कितने चाहिए याद रखिएगा, नवासी लाइनें ऊपर हैं। क्या देखिए नवासी, 89 लाइनें ऊपर होती हैं, 89 लाइनें नीचे, और बीच की एक क्या होती है? ये जो जीरो डिग्री लाइन है इसी को इक्वेटर बोलते हैं। ये तो हो गया क्षैतिजी रेखा के बारे में। इसको क्या बोलते हैं? लेटीट्यूड, या हिंदी में बोले तो अक्षांश रेखाएं। तो कुल नवासी अक्षांश रेखाएं दक्षिणी गोलार्ध में है, नवासी उत्तरी गोलार्ध में, और एक जो है वो कहाँ पे है? एक जो है वो सेंटर वाली, ये जीरो डिग्री लाइन। ठीक उसी तरीके की देखिए इधर ये जो वर्टिकल वाली लाइन है इनको बोलते हैं कौन सी रेखाएं? देशांतर रेखाएं या फिर लॉन्गिट्यूडनल लाइंस। कौन सी लाइंस? लॉन्गिट्यूडनल लाइंस। अब अगर किसी एक को आप देखिए, ये एक लाइन मान लीजिए, ये उत्तरी गोलार्ध का नॉर्थ पोल है और इसके नीचे साउथ पोल होगा। ये जो लाइन है इसको आप रेफरेंस या जीरो डिग्री या जीरो लाइन मान लीजिए।
तो एक राउंड अगर आप यहाँ से यहाँ तक पूरा 360 डिग्री घूम जाएंगे, याद रखिएगा कितने डिग्री घूम जाएंगे, पूरा डिग्री घूम जाएंगे, तो 360 डिग्री आप पूरा घूम रहे हैं ना। तो ये सारी कौन सी हैं, ये सारी हैं देशांतर रेखाएं। ये सारी रेखाएं कौन सी हैं, देशांतर रेखाएं। तीसरी चीज जो आपको मैं बता दे रहा हूं और अभी रट लीजिए, जो पृथ्वी घूमती है वो ऐसे घूमती है। पृथ्वी घूमती है किधर से, पश्चिम से, वेस्ट से ईस्ट की तरफ। याद रखिएगा पृथ्वी अपने अक्ष पर वेस्ट से ईस्ट की तरफ घूमती है, एकदम दिमाग में बिठा लीजिए, पृथ्वी अपने अक्ष पर वेस्ट से ईस्ट या फिर पश्चिम से पूर्व की तरफ बढ़ती है, ऐसे रोटेट करती है। देखिए इस तरीके से ये पार्ट ऐसे जाएगा, ठीक। अब यहाँ पे एक और ज़रूरी चीज़, ये वाली लाइन को देखिए, ये जो ज़ीरो लाइन है, ज़ीरो डिग्री लाइन, याद रखिएगा, ये अगर इस धरती को आप ऐसे, ये जो गोल है इसको आप बीच पार्ट में ऐसे खरबूजे को दो हिस्सों में डिवाइड करें तो याद रखिए इधर वाली जो पहली लाइन है ये है ज़ीरो डिग्री, या इसको बोलते हैं zero degree meridian line. Zero degree meridian line को ही बोलते हैं क्या, ग्रीनविच रेखा। ये जो ज़ीरो डिग्री लाइन है इसी को बोलते हैं ग्रीनविच रेखा। और इसके जो ठीक पीछे है, इसके ठीक पीछे कौन सी लाइन है, एक सौ, एक सौ अस्सी डिग्री वाली लाइन, मतलब इसके ठीक ऑपोजिट साइड जो ऐसे ही घूम के आ रही होगी और इससे मिल रही होगी, उसको बोलते हैं इंटरनेशनल डेट लाइन। तो दो चीज़ रट डालिए, इंटरनेशनल टाइम लाइन कहाँ से पास होती है, ग्रीनविच रेखा ये है ज़ीरो डिग्री, ठीक है ना, ज़ीरो डिग्री मेरिडियन ये है, और जो इंटरनेशनल टाइम लाइन है वो इसके ठीक ऑपोजिट से। अगर इस डायग्राम में आप देखेंगे तो आपको क्लियरली समझ में आ जाएगा। ये देखिए, ये जो ज़ीरो डिग्री लाइन है वो कहाँ से पास होती है, आप याद रखिए, ये अफ्रीका है, ये स्पेन है, ये जर्मनी है, याद रखिएगा, ये देखिए, सॉरी ये फ्रांस है। तो अगर बात की जाए कि ये ज़ीरो लाइन कहाँ से पास होती है, तो देखिए ये ऐसे कुछ पास होती है, ब्रिटेन से, फ्रांस से, स्पेन से, ऐसे। ज़ीरो डिग्री लाइन कुछ ऐसे पास होती है, ग्रीनविच लाइन कुछ इस तरीके से पास होती है। आपको ये चीज़ दिमाग में रट जानी चाहिए। और जो 180 डिग्री का मतलब जब ये पूरा घूम जाएंगे, ये जो 180 डिग्री वाली लाइन है, ये पूरा घूमने के बाद देखिए ये है। तो आप कभी भी भूगोल पढ़ रहे होंगे तो दिमाग में दो चीज़ें कॉन्सेप्ट क्लियर रखिएगा। ये देखिए, ये ज़ीरो डिग्री लाइन है, इधर देख लीजिए, ये कौन सी डिग्री लाइन है, ये ज़ीरो डिग्री लाइन है। और जब ये पूरा घूम जाएंगे तो इधर ये देखिए 180 डिग्री लाइन है। अब आप खुद बताइए इस लाइन को क्या बोलते हैं, टाइम लाइन, यहां से शुरू होगा। और ये लाइन क्या होगी, इंटरनेशनल डेट। याद रखिएगा सारी दुनिया का जो दिनांक होता है वो यहां से डिसाइड होता है, और जो टाइम डिसाइड होता है यहां से डिसाइड होता है। ये कितना डिग्री है, ज़ीरो डिग्री है। तो मैंने आपको जब बताया तो एक है अक्षांश रेखाएं जो क्षैतिज हैं, दूसरा जो देशांतर रेखाएं ऐसी हैं, ध्यान से देखिएगा। अब दो अक्षांश रेखाएं एक दूसरे के पैरेलल हैं, तो याद रखिएगा दो अक्षांश रेखाओं के बीच में जो दूरी होती है वो होती है 111 किलोमीटर की।
दो अक्षांश रेखाओं के बीच में जो दूरी होती है वो कितनी होती है? 111 किलोमीटर की। अब दो देशांतर रेखाओं के बीच में दूरी निकालनी हो तो याद रखिएगा, दो देशांतर रेखाओं के बीच में सबसे ज़्यादा दूरी होती है इक्वेटर पे। ये याद रखिए, दो देशांतर मतलब ये रेखा ले लीजिए, ये रेखा ले लीजिए, इन दोनों के बीच में सबसे ज़्यादा दूरी कहाँ पे रहेगी? तो वो रहेगी इक्वेटर लाइन पे, इस इस लाइन के ऊपर। और कितनी दूरी रहती है? तो 111.33 किलोमीटर। तो याद रखिएगा, दो देशांतर लाइनों के बीच में इक्वेटर पर जो डिस्टेंस होती है वो 111.33 होती है और दो अक्षांशों के बीच में जो डिस्टेंस होती है वो होती है 111। हर अक्षांश एक दूसरे के पैरेलल है, याद रखिएगा, हर अक्षांश लाइन एक दूसरे के पैरेलल है। कुछ चीज़ें मैं आपको बता दूं, जो जीरो डिग्री मेरिडियन है उसी को बोलते हैं ग्रीनविच मीन टाइम। कहाँ से पास हो रही है? ये देखिए, जीरो से नीचे वाले जीरो को ऊपर वाले जीरो से मिला दीजिए। ये कौन सी रेखा है? ये जीरो डिग्री रेखा है जिसको ग्रीनविच मीन टाइम बोलते हैं। यहीं से मेजर किया जाता है टाइम, ठीक है। उसके बाद 180 डिग्री लॉन्गिट्यूडनल को, ये देखिए, ये जो पीछे साइड गई इसको गोल घुमा दीजिए। देखिए वो ग्लोब था उसको खोल दिया मैंने तो ये सामने खुल गया। अब इसी को गोल घुमा दीजिए तो ये जो 180 डिग्री वाली लाइन है इसको बोलते हैं क्या? International date line. दिमाग में दो चीज़ें रट डालिए, ठीक है ना। अगर दो देशांतर के बीच में दूरी मैक्सिमम देखनी हो तो इक्वेटर पे दिखेगी 111.33 किलोमीटर, दो अक्षांशों के बीच में 111 किलोमीटर। अब एक और सबसे ज़रूरी बात, पृथ्वी अपने अक्ष पर किधर से किधर की ओर चल रही है? वेस्ट से ईस्ट की ओर। देखिए कुछ ऐसे नाच रही है, हाँ ये आप मानते हैं। जब पृथ्वी इतना नाच रही है तो याद रखिए 24 घंटे में कितना डिग्री नाच लेती है पृथ्वी? अपना एक चक्कर कितने पूरा कर लेती है? 24 घंटे में 360 डिग्री पृथ्वी नाप लेती है, ठीक है ना। ये आपको पता होना चाहिए। इसका मतलब एक घंटे में कितना पृथ्वी घूमती है, तो याद रखिए यही आपको मैं रटाना चाह रहा हूं, एक घंटे में पृथ्वी 15 डिग्री चलती है, मतलब अपनी अक्ष पर 15 डिग्री। ये मैंने कैसे बताया? पृथ्वी का ये नॉर्थ पोल है, ये साउथ पोल है। पृथ्वी पश्चिम से पूर्व की तरफ चलती है, गोलाई में घूमती है। जब गोलाई में घूमती है तो एक दिन में 24 घंटे में एक राउंड पूरा घूम जाती है। तो ये बताइए 360 डिग्री घूमती है 24 घंटे में, तो एक घंटे में 360 बटे चौबीस पंद्रह डिग्री घूमेगी। इस वजह से मैं बोल रहा हूँ एक घंटे में पृथ्वी 15 डिग्री किधर घूमती है? पूर्व की तरफ बढ़ रही होती है, ये याद रखिएगा। इधर देखिए जो ग्लोब है वो 15 डिग्री घूमता है पूर्व की ओर, कब? एक घंटे में। अब जरा सा भारत के बारे में मैं आपको बता दूं, आपको अक्षांश देशांतर पता चल गया। इसका मतलब जब मैं अक्षांश देशांतर की बात कर रहा हूं तो भारत आपको कहां दिख रहा है? देखिए ये जीरो लाइन दिख रही है, ये दिख रही है ना, इधर देख लीजिए सब लोग, ये देख लीजिए, सॉरी ये जीरो लाइन दिख रही है यहाँ पे।
ये है ज़ीरो लाइन, ये ज़ीरो लाइन आपको दिख रहा है। ज़ीरो लाइन से ऊपर भारत यहाँ से शुरू हो रहा है, ठीक है ना। ध्यान से देख लीजिए, भारत का अक्षांश कहाँ से कहाँ तक है। ज़ीरो डिग्री लाइन से यहाँ से भारत शुरू हो रहा है और यहाँ पे ख़त्म हो रहा है। जो ये पॉइंट है वो एट पॉइंट यहाँ से शुरू होगा और ये जो है 37.6 डिग्री नॉर्थ है, याद रखिएगा। इससे ऊपर चलेंगे तो नॉर्थ, और ये ज़ीरो लाइन से ये जो ज़ीरो डिग्री दिख रहा है इससे इधर चलेंगे तो ईस्ट। तो भारत कहाँ पे है? भारत जो है ग्लोब के नॉर्थ ईस्ट में है, याद रखिएगा, उत्तर पूर्वी में है भारत। गोलार्ध के तो उत्तर पूर्वी गोलार्ध में भारत स्थित है। इसका मतलब भारत में ये देखिए, ये ज़ीरो डिग्री लाइन है। ज़ीरो डिग्री लाइन में यहाँ का कितना अक्षांश है? 8.4 डिग्री। और भारत का टुक्की ऊपर वाला टुंडी कितना है? सैंतीस दशमलव छः डिग्री, ठीक है ना। ये है भारत का अक्षांश। तो देशांतर क्या हो जाएगा? ये देखिए, ये ज़ीरो डिग्री लाइन है। इधर देखिए, भारत का देशांतर ऐसे आप पता कर सकते हैं कि ज़ीरो डिग्री लाइन से ये है भारत, गुजरात से शुरू होता है और अरुणाचल पे ख़त्म होता है, देख रहे हैं ना। तो ये कितना होता है? अड़सठ दशमलव सात, ठीक। और ये कितना होता है? 97.25 डिग्री क्या ईस्ट। ये कौन सी लाइन है? देखिए, ये मैं लाइन कौन सी बना रहा हूँ? ये मैं वर्टिकल लाइन बना रहा हूँ, तो ये देशांतर है। इसके पहले जो बना रहा था वो क्या बना रहा था? अक्षांश बना रहा था। तो भारत की अगर आप पोजीशन कहें तो अगली वीडियो में अब आपको न्यूमेरिकल करने लायक आप हो चुके हैं। एक बात फिर से याद रखिएगा, पृथ्वी एक घंटे में कितना डिग्री घूमती है? पंद्रह डिग्री। अब सीधे सीधे आ जाते हैं अपने टॉपिक पे। ये है भारत का एक नक्शा, आप देख रहे हैं। भारत के नक्शे में मैंने बताया ये जो है, ये लाइनें अगर हॉरिजेंटल है तो ये कौन सी लाइन है? अक्षांश रेखा है। ये कौन सी है? अक्षांश। तो भारत को रटने के लिए आप पहले एक फ़ोन नंबर याद कर लीजिए। वो फ़ोन नंबर क्या है? चौरासी तीन सौ छिहत्तर अड़सठ सात सौ सत्तानवे पच्चीस। ये एक नंबर है, ये आपको रटना पड़ेगा। ये क्या है? क्रिस्टल क्लियर याद रखिएगा, चौरासी तीन सौ छिहत्तर अड़सठ सात सौ सत्तानवे पच्चीस। और एक प्रश्न यहाँ से ज़रूर पूछेगा, ये मैं आपको अभी बता दे रहा हूँ, चाहे कोई भी ये शुरुआत में पूछे चाहे बाद में। देखिए यूपी पीसीएस, यूपी पीसीएस, इधर मैंने आपको बेसिक इंट्रोडक्शन बताया और इधर प्रश्न पूछ लिया है, ठीक, और प्रश्न को एक्सप्लेन कर दिया है। तो चौरासी तीन सौ छिहत्तर क्या है? देखिए भारत का अक्षांश ये जो है वो चौरासी का मतलब एट दशमलव चार डिग्री नॉर्थ। ये देखिए, ये अगर ज़ीरो लाइन हो, ये ज़ीरो डिग्री अक्षांश या इक्वेटर लाइन हो तो इक्वेटर से कितना ऊपर है? चौरासी, एट पॉइंट फोर, सॉरी चौरासी नहीं, एट पॉइंट फोर। और भारत का सबसे टॉप पॉइंट ये देखिए, ये कितना है? तीन सैंतीस दशमलव छः डिग्री नॉर्थ। ये भारत का अक्षांश है। देखिए दो अक्षांश इस अक्षांश के बीच में है। और देशांतर भारत का कहाँ से कहाँ आता है? देखिए ये है एक देशांतर, ये कितना है? अड़सठ दशमलव सात डिग्री ईस्ट से लेके कहाँ तक है? ये सत्तानवे दशमलव दो पाँच डिग्री ईस्ट तक। इसीलिए ये जो मोबाइल नंबर बना देखिए 8.4 से लेके सैंतीस दशमलव छः तक, चौरासी तीन सौ छिहत्तर, अड़सठ सात सौ सत्तानवे, याद रखिएगा अड़सठ का मतलब सिक्सटी एट पॉइंट सेवन और सत्तानवे पच्चीस का मतलब सत्तानवे दशमलव दो पाँच। ऐसे आप इसको रट सकते हैं। ये क्या है भारत का अक्षांश और ये क्या है भारत का देशांतर, मतलब भारत अक्षांश और देशांतरों के बीच में ये एक सेट इलाके में है। अब आपके सामने एक प्रश्न आएगा, देखिए ध्यान से देखिएगा, मैंने आपको दो चीज़ें बताई हैं। भारत का जो स्टैंडर्ड टाइम लाइन है, देखिए ये जो स्टैंडर्ड मेरिडियन लाइन है, जीरो डिग्री लाइन का मतलब ग्रीनविच टाइम का, और ये क्या है standard meridian line. Greenwich time कितने लाइन पे है, जो टाइम लाइन है वो कितना है, जीरो है। मान लीजिए यहाँ कहीं था टाइम लाइन, जो अंग्रेज वही लंदन से जो पास हो रहा था उसको इंटरनेशनल क्या बोलते हैं, जीएमटी बोलते हैं। तो जीएमटी कितना था, जीरो डिग्री, और ये कितना है, बयासी दशमलव eighty two degree into one point two, ये मतलब साढ़े बयासी डिग्री के लगभग अगर आप मान लीजिए एट्टी टू इंटू वन, बयासी सही एक बटे दो डिग्री पे भारत का जो स्टैंडर्ड टाइम है या standard time of India, standard meridian time of India इतने पे पड़ता है। ठीक, अब आपसे अगर कोई पूछे, याद रखिएगा यहाँ पे भारत का है और ये कितने जीरो डिग्री से या जीएमटी से या फिर कहा जाए ग्रीनविच टाइम से कितना आगे है, तो साढ़े पाँच घंटे आगे है। ये आप कैसे बताते हैं, ये जैसे साढ़े पाँच घंटे आगे है, ये मैं कैसे बता पा रहा हूँ, ये मैं ऐसे बता पा रहा हूँ कि याद रखिएगा एक घंटे में पृथ्वी कितना डिग्री आगे ईस्ट साइड घूमती है, पंद्रह डिग्री आगे घूमती है, ठीक है ना। एक घंटे में कितना डिग्री घूमती है, पंद्रह डिग्री। अब एक प्रश्न देखिए, ये यूपी पीसीएस का है, दो बार आया है, एक बार नहीं, ये प्रश्न एक बार नहीं दो बार का आया हुआ है। अगर ये देखिए प्रश्न है क्या कि अगर आप गुजरात के इस जगह से अरुणाचल प्रदेश के इस जगह जाओ, ध्यान से सुनिएगा प्रश्न क्या है, बड़ा टेढ़ा प्रश्न है, यूपी पीसीएस में पूछा था, फिर यूपीएससी ने पूछा, फिर यूपी पीसीएस ने रिसेंटली पूछा है। ये बानवे भले लिखा है लेकिन ये तीन चार बार आ चुका है घुमा फिरा के। प्रश्न बड़ा इंटरेस्टिंग है कि अगर एक आदमी यहाँ पे रहता है फिर यहाँ पे पहुँचता है, ध्यान से देखिएगा कितने टाइम का अंतर आएगा, एक आदमी यहाँ पे घड़ी देखे और एक आदमी यहाँ पे घड़ी देखे। मैंने बोला टाइम लाइन कहाँ है, जीएमटी, जो जीरो डिग्री लाइन लाइन थी। 180 डिग्री वाली लाइन कौन सी है, डेट लाइन। जीरो डिग्री वाली क्या है, टाइम लाइन। जरा सा देखिए, अगर एक आदमी यहाँ पे घड़ी देखे और एक आदमी यहाँ पे घड़ी देखे तो कुल कितने डिग्री का अंतर आएगा, तो आप कैसे निकालेंगे, बड़े आसानी से निकाल लेंगे। एक घंटे में पृथ्वी कितने डिग्री का अंतर रहता है, याद रखिए एक घंटे में कितना डिग्री, पंद्रह डिग्री। ये क्या है, जो पृथ्वी, पृथ्वी जो है वो ऐसे मूव कर रही है वेस्ट से ईस्ट की तरफ। यहाँ का अक्षांश कितना है, देख लीजिए, यहाँ का जो देशांतर जो है, सॉरी, यहाँ का जो देशांतर है, इस लाइन को देखिए, यहाँ का देशांतर है अड़सठ दशमलव सात और वहाँ का देशांतर है सत्तानवे दशमलव दो पाँच। जब आप इसको घटाएंगे या सत्तानवे दशमलव दो पाँच में से ये घटाएंगे तो लगभग उनतीस दशमलव नौ या ऐसे ही कुछ आसपास आएगा, उनतीस दशमलव दो छः, उनतीस डिग्री दो छः ये आएगा लगभग। मतलब कितने डिग्री का अंतर है इससे इसके में, कितने डिग्री देशांतर का अंतर है, उनतीस डिग्री देशांतर का अंतर है। मतलब पंद्रह डिग्री में कितना घंटे लगता है, एक घंटे, तो उनतीस दशमलव दो छः का मतलब लगभग तीस मान लीजिए, तो पंद्रह ये कितना है, तीस डिग्री है, तो एक घंटे में पंद्रह डिग्री, तो दो घंटे में तीस डिग्री। तो इसका सही जवाब बताइए क्या होगा, एक घंटे का अंतर होगा? नहीं, दो घंटे का अंतर होगा। सिंपल सा प्रश्न था, ये मैथमेटिक्स का प्रश्न है, लेकिन देखिए कितना आसान है। अब आपके लिए मैंने एक और प्रश्न यहीं पे सामने बना के रखा है, ये बड़ा अच्छा सा प्रश्न है, याद रखिएगा। बस आपको एक ही चीज़ याद रखनी है कि कोई भी टाइम लाइन है वो क्या है, तो ये मान लीजिए अगर ज़ीरो डिग्री मेरिडियन है, ज़ीरो डिग्री मेरिडियन का मतलब ज़ीरो डिग्री देशांतर रेखा है, इससे इधर चलेंगे तो एक घंटे में पंद्रह डिग्री काउंट करना है आपको, बस इतना याद रखिए और कुछ मत याद रखिए, हर आपका न्यूमेरिकल ये सही हो जाएगा। तो कैसी लगी वीडियो ज़रूर बताइएगा। इस वीडियो के साथ ही मैंने आपको एक प्रश्न दे रखा है, अब इस प्रश्न को आप करने के लिए कुछ नकल मत करिएगा, अपने मन से करिएगा। देखिए सामने लिखा हुआ है कि भारत का जो स्टैंडर्ड टाइम है वो जीएमटी से कितना आगे है, साढ़े पाँच घंटे आगे है। कैसे निकाला मैंने, तो सीधे सीधे मैं आपको बता दूं हमने कैसे निकाला। मैंने ऐसे ही निकाला कि भैया पंद्रह डिग्री बराबर कितना, एक घंटा, ठीक। भारत का जो स्टैंडर्ड टाइम है वो साढ़े बयासी डिग्री का है, कितने हैं, बयासी सही एक बटे दो डिग्री का है। तो आप काउंट कर लीजिए, पंद्रह तिया पैंतालीस, चौको साठ, पचे पंद्रह से अगर मल्टीप्लाई करिए तो लगभग कितना घंटा आएगा, ये साढ़े पाँच घंटे के करीबन आ जाएगा। इसका मतलब भारत का जो स्टैंडर्ड टाइम है वो जीएमटी से साढ़े पाँच घंटे किधर है, ईस्ट साइड में है, ठीक है ना। तो कैसा लगा वीडियो ज़रूर बताइएगा। अगली वीडियो में मिलते हैं एक नए ज़बरदस्त टॉपिक के साथ। ये प्रश्न आप नोट कर लीजिए, ये एक प्रश्न जरूर आएगा। देखिए यूपीपीसीएस यूपीपीसीएस सब लाइन से झड़ी लगी है सिर्फ यूपीपीसीएस के ही आने के लिए। अब अगला मोस्ट इंपॉर्टेंट है, देखिए अब तक आपने जियोग्राफी के दूसरे तरीके से पढ़ा है भारतीय भूगोल को, अब आप दूसरे तरीके से पढ़ के देखिए। अब जब आप पढ़ेंगे तो आपसे कोई प्रश्न ही नहीं गलत होगा, क्योंकि आपको मैं वही पढ़ा रहा हूँ जो एग्जाम में आ रहा है। Thank you so much. अच्छा लगे तो ज़रूर लाइक करिए, कमेंट ज़रूर करिए कि क्या कमी लग रही है। तीसरी बात, जब आप इसको कंप्लीट कर लेते हैं तो आपके लिए आर ओ आर हो चाहे यू पी पी एस सी हो, TOPPERSCODE बेस्ट एप्लीकेशन है, वहाँ पे मैं इन सारी पीडीएफ को अपलोड कर देता हूँ, आपको पता है, आप वहाँ जाके डाउनलोड कर सकते हैं। Thank you so much.